Hello everyone, welcome to ComputerGuruHub। मैं हूं sumit kumar nager और आज जो टॉपिक हम करने जा रहे हैं वो लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है, क्योंकि जैसे जैसे आप लैंग्वेज आगे पढ़ेंगे, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग समझेंगे, उसके अंदर स्पेसिफिकली ऑब्जेक्ट आता है। ऑब्जेक्ट का मतलब क्या होता है, चाहे आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज़ करें उसमें ये चीज़ें आपसे सबसे ज़्यादा पूछी जाती हैं। तो आज हम डायरेक्टली objects को ना डील करके मैं थोड़ा सा अलग तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूंगा, जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाए और जितने भी कॉम्प्लिकेशन हैं वो सारी इजीली क्लियर हो जाए। तो आज का जो टॉपिक है वो है वेरिएबल्स, जिसको हम जो भी pro object oriented programming language होती है उसमें ऑब्जेक्ट कहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि एक्चुअल में एक ऑब्जेक्ट या वेरिएबल होता क्या है। तो ऑब्जेक्ट या वेरिएबल से ये मतलब है, इसको आप एग्जांपल लगा सकते हो कि जैसे आपके पास बहुत सारे बॉक्सेस हैं, जैसे आप किसी भी केमिस्ट के स्टोर प्ले शॉप पे जाते हो तो वहाँ देखोगे आप अलग-अलग बॉक्सेस होते हैं और अलग-अलग बॉक्सेस में अलग-अलग मेडिसिन्स होती हैं। तो वो क्या करते हैं, उन बॉक्सेस में से मेडिसिन आती भी हैं और निकल भी जाती हैं, और एक बॉक्स जो है उसकी एक स्पेसिफिक चीज़ें होती हैं कि वो यहाँ रखा है और उसके अंदर ये ये दवाइयाँ जो हैं वो आ सकती हैं। तो कोई भी लैंग्वेज अगर लैंग्वेज के साथ अगर मैं काम करता हूँ, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के साथ अगर मैं काम करता हूँ, तो सेम कंसेप्ट क्या होता है, एक वेरिएबल का होता है या ऑब्जेक्ट का होता है। ये क्या काम करता है, ये काम करता है कंटेनर के जैसे, जिसके अंदर हम क्या करेंगे, जो भी जिस भी वैल्यू के ऊपर हम काम करने जा रहे हैं वो वैल्यू हम उसके अंदर स्टोर कर सकते हैं। और ये हमें क्या फैसिलिटेट करवाएगा, ये हमें ये फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाएगा कि जब मुझे रिक्वायरमेंट हो मैं उस वैल्यू को एक्सेस कर लूँ, और या जब मेरे को रिक्वायरमेंट हो जब मैं उसकी वैल्यू को चेंज कर लूँ। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए मैं क्या करता हूँ, आपको एक बेसिक सा एग्जांपल बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे क्या है, दो वेरिएबल डिफाइंड है, ये क्या है x है और ये क्या है y। अगर मैं अपनी python के ऊपर स्टेटमेंट लिखता हूँ x इक्वल टू फोर्टी टू, अगर मैं यहाँ पे ये स्टेटमेंट लिखता हूँ तो कहने का मतलब है मेरा कंप्यूटर इसको क्या कंसिडर करता है, मेरा कंप्यूटर क्या करेगा, उसको एक बॉक्स एलोकेट कर देगा जिस बॉक्स का नाम क्या होगा, x, और उसके अंदर जो वैल्यू जाएगी वो होगी 42। और मैं चाहूँ तो इसकी वैल्यू को बाद में चेंज कर भी सकता हूँ। तो यहाँ पे जब मैं x is equal to forty two लिखता हूँ तो एक x नाम का वेरिएबल क्रिएट होता है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, वैल्यू असाइन कर देते हैं 42। तो इसके अंदर जो x होगा यानी कि जो बॉक्स होगा वो क्या कहेगा, I am still referencing the 42 int object. Int क्या है, ये इसकी डेटा टाइप है, यानी कि जो वैल्यू मैंने इसके अंदर डाली है वो वैल्यू किस तरह की है। डेटा टाइप अभी हमने डिस्कस नहीं की है, इस चीज़ को मैं थॉरली जो है वो आपके नेक्स्ट लेक्चर में जो है वो डिटेल में कराऊंगा। पर अभी आपके लिए क्या समझना है कि समझने की सबसे पहली रिक्वायरमेंट क्या है कि बेसिकली एक ऑब्जेक्ट होता क्या है। इसी तरीके से अगर मैं लिखता हूँ y is equal to seventy eight, तो इसका मतलब क्या है, मैं एक y नाम का जो है एक वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ जिसके अंदर जो मैं वैल्यू डाल रहा हूँ वो है 78। तो x नाम से लिखा मैंने, x वेरिएबल अलग है तो इसका अलग बॉक्स, y लिखा है तो इसका अलग से एक बॉक्स बनेगा। और यहाँ पे अगर जब y की बात की जाए, y वेरिएबल की बात की जाए, तो ये क्या कह रहा है, now I am referencing the newly created int object 78, यानी कि जो यहाँ पे जो ये वैल्यू है, जो इसकी डेटा टाइप है वो क्या है, इंटीजर है। तो इसी तरीके से अगर मैं कोई भी वेरिएबल डिक्लेयर करता हूँ या कोई भी ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ तो उसके पास जो है एक स्पेसिफिकली तीन तरह की चीज़ें होती हैं। सबसे पहली चीज़ होती है आइडेंटिटी। ये मतलब होगा वेरिएबल की खुद की आइडेंटिटी क्या है। पहले मैंने आपको जो था एग्जाम्पल दिया था, मेडिकल स्टोर का एग्जाम्पल दिया था जिसके अंदर बॉक्स रखा होता है। अब वो बॉक्स भी क्या होता है, बॉक्स यूनिक होता है कि ये बॉक्स है, ये इस प्लेस पे रखा हुआ है, तो वो बॉक्स की क्या है, एक आइडेंटिटी है। तो इसी चीज़ को अगर मैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखता हूँ तो आइडेंटिटी का मतलब क्या होता है, एक स्पेसिफिक मेमोरी की वैल्यू उसको असाइन होती है, जो मेरे कंप्यूटर की मेमोरी होती है उसका एक स्पेसिफिक हिस्सा उसके लिए यूज़ किया जाता है, और जो वेरिएबल की आइडेंटिटी होगी वो होगा उसका मेमोरी एड्रेस। दूसरा होता है टाइप, इसको मैं ये बोल सकता हूँ डेटा टाइप भी, क्योंकि हर एक वेरिएबल जो है वो python के अंदर कोई भी वेरिएबल किसी भी तरह की डेटा को, डेटा टाइप को जो है वो रेफर कर सकता है। पर python के अलावा मेरे को जो जितने भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है मेरे पास, या सी है या सी प्लस प्लस है, तो उसमें हमें क्या करना पड़ता है, उसमें वेरिएबल जो है ऑब्जेक्ट की डेटा टाइप के अकॉर्डिंग सेट करना पड़ता है। जबकि python में क्या है, मैं किसी भी वेरिएबल को किसी तरह की भी डेटा की वैल्यू दे सकता हूँ और वो क्या करेगा, इसको ऑटोमेटिकली जो है इसके साथ असाइनमेंट कर देगा। जो थर्ड चीज़ आती है वो होती है उसकी वैल्यू। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा था, इससे पिछले वाले में लिखा था x is equal to forty two, तो x की आइडेंटिटी क्या हुई, इसका मेमोरी एड्रेस, टाइप क्या हुआ इंटीजर, और वैल्यू जो 42 वैल्यू हमने डाली थी वो क्या थी, उसकी वैल्यू थी। इसी का अगर मैं एज ए python के ऊपर अगर आपको एग्जांपल लिखूं तो यहाँ पे मैंने जो है स्क्रीनशॉट ले रखा है और मैं आपको ये सारी चीज़ें करके भी बताऊंगा। मान लीजिए मैं यहाँ पे वैल्यू वेरिएबल डिक्लेयर करता हूँ कोई x is equal to ten, तो यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल x डिक्लेयर कर दिया है जिसमें क्या है उसकी वैल्यू क्या है वो डाल दी है। अगर मुझे x की आइडेंटिटी निकालनी है तो मैं क्या यूज़ करूँगा, I D x. तो I D x करूँगा तो यहाँ पे ये क्या है, ये मेरे पास एक मेमोरी एड्रेस दे दिया उसने कि x जो है वो इस x जो वेरिएबल है वो इस मेमोरी एड्रेस पे स्टोर है। दूसरा अगर मैं निकालता हूँ टाइप क्या है, तो टाइप के लिए अगर मैं चेक करूँ तो x का टाइप, तो वो क्या बता दिया इसने, इंटीजर बता दिया। इसी तरीके से अगर यहाँ पे जो थी वैल्यू बिना डेसिमल के थे, यहाँ डेसिमल में लिखा मैंने, तो यहाँ पे दोबारा x की आईडी क्रिएट की है, तो ये देखिए बेशक से x use कर रहे हैं पर यहाँ अलग मेमोरी एड्रेस है, यहाँ अलग मेमोरी एड्रेस है। और टाइप के अंदर अगर मैं बात करता हूँ तो टाइप के अंदर भी क्या है, डायरेक्ट वो फ्लोट आ गया है। Y में क्या है, मैंने y में लिखा is equal to true, identity of y निकाली तो यहाँ पे एक अलग मेमोरी एड्रेस आया है, और टाइप ऑफ y निकाली तो यहाँ पे क्या है, बुलियन तरह की जो है एक डेटा टाइप आ गई है। तो इसी तरीके से अगर मैं इसको प्रैक्टिकली एग्जांपल करके देखता हूँ तो उसके लिए I D L run ही करेंगे हम। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, कोई भी वेरिएबल ले लेता हूँ, जैसे मैंने लिखा ए, ए बी ले लेते हैं। ए बी में मैंने वैल्यू क्या लिख दी, थ्री। तो यहाँ ए बी नाम का जो है एक वेरिएबल डिक्लेयर हो गया है जिसके अंदर जो वैल्यू है वो क्या आ गई है, थ्री आ गई है। अब मुझे चाहिए सबसे पहला, अगर मैं I D of A B निकालता हूँ तो I D of A B निकालूंगा तो वो क्या बताएगा, इसका मेमोरी एड्रेस। तो ये देखिए ये एक डिफरेंट मेमोरी एड्रेस जो है वो हमारे पास आ गया है कि यहाँ पे जो ए बी है वो इस मेमोरी एड्रेस के थ्रू रेफरेंस हो रहा है। अगर मुझे टाइप निकालनी है तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ टाइप ए बी, तो ए बी की यहाँ पे ये बता देगा जो ए बी टाइप है वो किस क्लास का है, वो उसकी डेटा टाइप जो है वो इंटीजर है। अगर मेरे को डायरेक्ट वैल्यू निकालनी है कि ए बी की वैल्यू क्या है तो डायरेक्ट मैं क्या कर देता हूँ उसको यहाँ प्रिंट में दे देता हूँ और यहाँ पे इसने मेरे को क्या दे दिया, डायरेक्ट ए बी की जो है वो वैल्यू दे दी है। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, कोई भी वेरिएबल अगर असाइन करते हैं तो उसकी आइडेंटिटी निकालनी है मुझे तो आईडी से, टाइप निकालनी है टाइप से, और डायरेक्ट अगर वैल्यू करानी है तो उसको डायरेक्ट प्रिंट करा सकते हैं। तो ये था। अगर इसी तरीके से अगर मैं कोई दूसरा वेरिएबल ले लेता हूँ, मैं ले लेता हूँ एक्स वाई जेड, मैंने यहाँ पे लिखा है इज इक्वल टू, मैंने इसका नाम दे दिया संडे। तो संडे ना, सॉरी वो गलती से एग्जीक्यूट हो गया, दोबारा कर देते हैं। X Y Z equal to हम क्या कर देते हैं, मैंने लिखा संडे। तो यहाँ पे हमने क्या है एक्स वाई जेड में ये वैल्यू दे दी है। अब मैं क्या करता हूँ, आईडी निकालता हूँ एक्स वाई जेड की। तो यहाँ जो है ये अलग मेमोरी एड्रेस आया है। फिर उसके बाद टाइप निकालते हैं, तो टाइप निकालता हूँ मैं एक्स वाई जेड की। तो यहाँ इसने क्या दे दिया है, क्लास एस टी आर, यानी कि ये क्या है, एक स्ट्रिंग डेटा टाइप का ऑब्जेक्ट है। अगर मुझे डायरेक्ट इसी की वैल्यू भी निकालनी है तो मैं क्या कर सकता हूँ, एक्स वाई जेड। तो यहाँ इसने मेरे को क्या दे दिया, वैल्यू संडे दे दिया। तो आज के लेक्चर में हमने क्या देखा कि हम किसी भी वेरिएबल को डिक्लेयर कैसे कर सकते हैं, उसमें वैल्यू कैसे असाइन कर सकते हैं, और किस तरीके से हम जो कंपोनेंट ऑफ वेरिएबल होते हैं या objects होते हैं उनको कैसे चेक कर सकते हैं। आइडेंटिटी के लिए हमें क्या लिखना पड़ेगा, आईडी। उसकी टाइप के लिए हमें टाइप करना पड़ेगा टाइप क्या है, और अगर उसकी वैल्यू प्रिंट करानी है तो हमें क्या करना पड़ेगा, डायरेक्ट प्रिंट फंक्शन में जो वेरिएबल है उसका नेम देना पड़ेगा। तो आई होप कि आज का लेक्चर आपको क्लियर हो गया होगा और आपको ये समझ में आ गया होगा कि वेरिएबल क्या होता है, किस तरीके से काम करता है और कैसे कैसे हम जो है उसके अलग अलग कंपोनेंट के साथ काम कर सकते हैं। तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you all, thank you for watching.